गर्मी के दिनों में तो भाई सादा खाना मिल जाए, बस मज़ा आ जाता है खा के, और वो सादे खाने में भी अगर लाजवाब टेस्ट हो तो फिर क्या कहने। आज मैंने आप लोगों के लिए बनाया है kachche Aam की खट्टी दाल और आलू का chokha. आहा हा हा, मज़ा आ जाएगा आपको इसे खा के। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ तुअर की दाल ले ली है मैंने, धो लिया है तीन से चार बार, उसके बाद इसे कुकर में डाल लिया है। और इसके बाद टमाटर के चार टुकड़े कर लीजिएगा, उसे भी इसमें डाल लीजिएगा। उसके बाद दो से तीन हरी मिर्चियाँ ले लीजिएगा, चीरा लगा के डाल लीजिएगा, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ। एक आम ले लिया है जिसे आधा काट लिया है मैंने और इसे भी लंबे टुकड़ों में काट के सीधे कुकर में डाल दिया है। हरी धनिया भी डाल दिया है। स्वाद के अनुसार नमक डाल लीजिएगा, हल्दी डाल लीजिएगा। डाल लेंगे इसमें डेढ़ गिलास के करीब पानी। बस कुछ नहीं करना है, कुकर का ढक्कन लगाना है, गैस में चढ़ा देना है, एक सीटी आने का वेट करना है। जैसे ही एक सीटी आएगी गैस को कम कर दीजिएगा, दस मिनट का टाइमर लगा लीजिएगा। कुकर ठंडा हो जाएगा। देखिए दाल हमारी उबल गई है, इसे अच्छे से फेंट लीजिएगा। उसके बाद इसका छौंका तैयार कर लेंगे। तो पैन में या तो आप घी ले लीजिए या ऑयल ले लीजिए आधा चम्मच। उसके बाद प्याज, लहसुन, लाल मिर्च, हींग, ज़ीरा ले लीजिए छौंकने के लिए और इसे तेल में डाल दीजिए। प्याज के अच्छे लाल हो जाने तक इसे फ्राई कर लेंगे। और ये सब चीज़ें जब अच्छे से लाल हो जाएगी ना तो सीधे हरा धनिया इसी में डाल दीजिएगा। जब तेल में हरा धनिया डालते हैं ना तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद जो दाल उबली हुई रखी है वो डाल देंगे और अच्छे तेज़ आंच में इसे उबाल आने देंगे। बस एक से दो उबाल आ जाएगी, दाल हमारी बिल्कुल तैयार हो जाएगी और बहुत ही बढ़िया दिख रही है ये दाल। चलिए दाल तैयार हो गई है, चोखे की तैयारी कर लेते हैं। एक उबला आलू ले लिया है, थोड़ी सी कटी हुई प्याज है, हरी मिर्चियाँ कटी हुई और बारीक कटा हरा धनिया और एक चम्मच भर के यहाँ आम के अचार का तेल ले रही हूँ मैं। थोड़ा सा नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार, बस हाथ से मसल के इसको मिला लेंगे हम। आप इसमें आम के अचार का तेल नहीं डाल रहे तो आप इसमें डायरेक्ट सरसों का तेल डाल लीजिएगा और जब इसमें सरसों का तेल डालेंगे तो थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर भी डाल लीजिएगा, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बस जी गर्मा गर्म स्टीम राइस ले लीजिए, ये दाल ले लीजिए, chokha ले लीजिए, बस आज आपको खाने में मज़ा आ जाएगा। गाइज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, रेसिपी देखते सहित बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आने वाली है ये। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। चलिए मैं मिलूंगी अब आपको अपनी अगली डिश के साथ, तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा।